तो नमस्कार है दोस्तों आप सभी का। चलिए इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं aecc evs semester 2 के बारे में, ठीक है। तो बहुत से लोगों का एग्जाम सामने आ चुका है, तो ऐसे में इस पेपर को विशेष रूप से ध्यान देना है, क्योंकि जो मैक्सिमम बच्चे फेल करते हैं इसी पेपर में फेल करते हैं, ठीक है। तो aecc evs यानी कि environmental science या environmental studies जो बोलिएगा, पर्यावरण अध्ययन के बारे में पढ़ना होता है, semester 2 का पेपर है। एंड इसके बाद एक चीज़ ये है कि आप BA, BCom, BSc किसी भी फैकल्टी में पढ़ाई कर रहे हो, सभी के लिए कंपलसरी होता है यह पेपर। तो इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियो इस पे डाल चुके हैं, जो कि एक सौ एक सौ क्वेश्चन कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग पचासी क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, ठीक है। तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, सिंचित क्षेत्र में लगातार जल एकत्रित होने से कौन सी समस्या उत्पन्न होती है? तो किसी भी सिंचाई वाले क्षेत्र में ज़्यादातर जल एकत्रित हो जाएगा, जल ज़्यादा मात्रा में जमा हो जाएगा, तो जल क्रांति हो जाती है, ठीक है। क्या हो जाती है? जल क्रांति, ठीक है। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा, इधर आंसर दिया है। बी नंबर है, जल आकांतरी की समस्या, मतलब कि ये जो सिंचित क्षेत्र है ज़्यादातर किस राज्य में देखा जाता है? तो यह आपका पंजाब और हरियाणा दो राज्यों में देखा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब। अगर पंजाब और हरियाणा दोनों रहे तो ऑप्शन रहेगा इनमें से दोनों, ठीक है। लेकिन पंजाब और हरियाणा में बोलना चाहे कि इनमें से कौन सा है, तो पंजाब राइट मारिएगा, ठीक है। एक सौ दो नंबर क्वेश्चन है, केचुए पालकर कौन सी खाद तैयार की जाती है? तो केचुए पालकर हम लोग जैविक खाद तैयार करते हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जैविक खाद। एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है निम्नांकित में से किसके प्रयोग से प्रदूषण नहीं होता है? तो देखिए किसके प्रयोग से प्रदूषण नहीं होता है? देखिए जैविक खाद के प्रयोग से प्रदूषण नहीं होता है, यूरिया के प्रयोग से प्रदूषण होता है, पोटास और फास्फोरस के भी प्रयोग से प्रदूषण फैलता है, लेकिन जैविक खाद के प्रयोग से प्रदूषण नहीं फैलता है। आगे देखते हैं एक सौ चार नंबर क्वेश्चन है कि विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो सोलह अक्टूबर को प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं तो हमारा दो सौ पाँच नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि धान के खेतों में किस जैविक उर्वरक का प्रयोग किया जाने लगा है? तो धान के खेतों में जो जैविक उर्वरक का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं नील हरित शैवाल, ठीक है, ब्लू ग्रीन एल्गी इंग्लिश में बोला जाता है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो सौ छह नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि सर्वाधिक प्रचलित जैव कीटनाशक कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा जो फेमस है वह है आपका नीम, ठीक है। आक, धतूरा, नीम, बबूल, तो जैव कीटनाशक यानी कि कीटनाशक, कीटों को मारने वाला, ठीक है। तो नीम जो है सबसे ज़्यादा फेमस है इसके लिए।
207 नंबर क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कि आधुनिक कृषि के कारण उत्पन्न पर्यावरण समस्याओं का समाधान कैसे होता है? तो जैविक खेती इसका एक उपाय है कि जैविक खेती करके आप जितने भी पर्यावरण समस्या हैं इनको सभी मतलब संपूर्ण तो नहीं लेकिन कुछ हद तक कंट्रोल में किया जा सकता है। तो जैविक खेती इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑर्गेनिक फार्मिंग इसको बोल सकते हैं इंग्लिश में। 208 नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है सूर्य। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, तो इसको ध्यान में रखिएगा। एक सौ नौ, सॉरी, दो सौ नौ नंबर क्वेश्चन है कि नवीकरणीय ऊर्जा का उदाहरण है कौन सा नहीं है, ठीक है, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा ऊर्जा है जिसको हम लोग केवल एक ही बार प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए प्राकृतिक गैस है, इसको हम लोग केवल एक ही बार प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि यह नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस है, ठीक है। बाकी सभी रिन्यूएबल हैं। ये पवन ऊर्जा कभी ख़त्म नहीं होगा, ज्वारीय ऊर्जा भी कभी ख़त्म नहीं होगा, विद्युत जो जल विद्युत ऊर्जा है यह भी कभी ख़त्म नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे अगर आपको ताप ऊर्जा दिया होता ना तो ताप ऊर्जा ख़त्म हो जाता, लेकिन जल विद्युत दिया है, ठीक है। 210 नंबर क्वेश्चन है, विकासशील देशों में ईंधन का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो जितने भी विकासशील देश हैं यानी कि डेवलपिंग कंट्रीज हैं, वहाँ पे ईंधन का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? लकड़ी। और भारत भी कैसा देश है? तो भारत भी विकासशील देश है। विश्व में दो प्रकार के देश होते हैं, एक विकासशील और एक विकसित। विकसित यानी कि डेवलप, जो कि पूरी तरह से अमीर देश है, ठीक है। तो भारत अमीर देशों की श्रेणी में नहीं आता है, विकासशील देशों की श्रेणी में आता है। 211 नंबर, परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है। इनमें से कौन सा जो है परंपरागत ऊर्जा स्रोत नहीं है? तो देखिए यानी कि इनमें से कौन सा रिन्यूएबल है? तो पवन ऊर्जा जो है रिन्यूएबल है, इसको हम लोग बार बार यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूपृष्ठ का लगभग कितना भाग स्थल है? तो भूमि का लगभग कितना भाग स्थल है? तो ये एक चौथा यानी कि 25% भाग इसका स्थल है, लगभग 25%, पूरी 25% नहीं है, 71% तो आपका जल है, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं मोटा मोटा कि एक चौथाई भाग आपका जमीन है, बाकी तीन भाग पानी है। 213 नंबर क्वेश्चन है कि भूस्खलन से सर्वाधिक प्रभावित राज्य कौन सा है? तो लैंडस्लाइड इंग्लिश में बोलते हैं भूस्खलन, जब भूमि खिसक जाती है, अपने स्थान से नीचे की ओर धंस जाती है, तो उसको बोलते हैं भूस्खलन। और सबसे ज़्यादा उत्तराखंड जो है वहाँ पे आपको भूस्खलन दिखाई देने को मिलता है। उत्तराखंड की राजधानी कहाँ है? देहरादून ना। तो और इससे पहले उत्तराखंड जो था किसका भाग था? तो उत्तर प्रदेश का भाग था, 2001 में अलग हो गया था उत्तर प्रदेश से। 214 नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्था कहाँ पे अवस्थित है? तो केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान अवस्था जो है आपका जोधपुर राजस्थान में स्थित है। जोधपुर राजस्थान इसका राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि ऊर्जा संसाधन को क्या कहा जाता है। ऊर्जा संसाधन को डैश भी कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है शक्ति संसाधन। ऊर्जा संसाधन को शक्ति संसाधन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 216 नंबर, इसमें पूछा गया है कि नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन है, इनमें से कौन सा नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन है यानी कि रिन्यूएबल है। तो पवन ऊर्जा, अभी हम लोगों ने क्वेश्चन देखा था, फिर से क्वेश्चन रिपीट कर दिया है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा है। अगला क्वेश्चन है कि ऊर्जा संकट का समाधान कौन सा है। तो देखिए वैकल्पिक ऊर्जा खोज, यह एक ऊर्जा संकट का समाधान है, मतलब कि एक खत्म हो जाएगा तो हम लोग कुछ दूसरा खोज लेंगे, जैसे कि यूरेनियम का अभी खोज हो गया है, ठीक है, वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत के रूप में। आगे देखते हैं तो 218 नंबर क्वेश्चन है, भारत में किस वैकल्पिक ऊर्जा के विकास में विपुल संभावनाएं हैं। तो भारत में जो है आपका सौर ऊर्जा यानी कि सूर्य से जो प्राप्त ऊर्जा होती है, सोलर ऊर्जा, सोलर एनर्जी, उसकी यहाँ पे पूरी तरह से संभावनाएं हैं। एंड अभी मैं गया था कुछ दिन अपने डीसी ऑफिस, तो वहाँ पे देखा कि चारों ओर जो छत में था, छत चढ़ा तो चारों ओर सोलर प्लेट लगे हुए थे, मतलब कि पूरा का पूरा जो सिस्टम था डीसी ऑफिस का वह सोलर सोलर सिस्टम से ही कंट्रोल हो रहा था। तो इसी तरह भारत में अब धीरे धीरे सभी जगहों पे ऐसी चीज़ें होंगी। अगला क्वेश्चन है, ये तो हो गया। क्वेश्चन है कि भारत में पवन ऊर्जा का सर्वाधिक उत्पादन अनुकूल परिस्थिति किस क्षेत्र में है, मतलब कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा आपका सौर ऊर्जा, सॉरी पवन ऊर्जा यानी कि हवा से जो ऊर्जा प्राप्त होती है, तो यह गुजरात के इलाके में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा पवन ऊर्जा, ठीक है, जिसको एयर से, हवा के माध्यम से घुमाया जाता है पैनल को और एनर्जी प्राप्त किया जाता है, तो यह गुजरात में ज़्यादातर आपको संभव है। देखिए 220 नंबर क्वेश्चन है कि भारत में भूतापीय ऊर्जा के विकास की संभावनाएं किस क्षेत्र में है। तो भारत में भूतापीय ऊर्जा के विकास की संभावनाएं किस क्षेत्र में है, तो ये है आपका उत्तर पूर्वी हिमालय में, ठीक है, उत्तर पूर्वी हिमालय में। अगला क्वेश्चन है 221 नंबर, इसमें पूछा गया है कि भारत में शहरी कूड़ा करकट पर आधारित पहला ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया। तो भारत में ऊर्जा संयंत्र पर आधारित पहले कहाँ पे स्थापित किया गया था, तो एनसीआर दिल्ली में, नई दिल्ली जो कि भारत की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है, भारत में ज्वारीय ऊर्जा यानी कि ज्वार से जो ऊर्जा प्राप्त होती है, ज्वारीय ऊर्जा के विकास की अधिक संभावनाएं किस क्षेत्र में हैं? तो यह आपका खंबात की खाड़ी जो कि वही गुजरात के एरिया में आता है, अरब सागर में, ठीक है, तो ये खंबात की खाड़ी एरिया में आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में किस वैकल्पिक ऊर्जा के विकास की संभावनाएं अधिक हैं? तो ग्रामीण क्षेत्रों में कौन सी ऊर्जा का विकास, तो बायोगैस, जमा ही आने लगा यार, रात होने लगा। तो क्या पूछा गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में किस वैकल्पिक ऊर्जा के विकास की संभावनाएं अधिक हैं? तो बायोगैस जो ऊर्जा है यह ग्रामीण क्षेत्रों में, मतलब कि एक तरह से गोबर गैस का नाम सुने होंगे, गोबर गैस प्लांट, उसी तरह से बायोगैस प्लांट होता है। तो यह गाँव में अधिक आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब कि विकास इसका हो सकेगा। अगला क्वेश्चन है कि पर्वतीय क्षेत्रों में वन विनाश से कौन सा प्रकोप बढ़ा है? तो जितने भी पर्वत क्षेत्र हैं उनमें से वन विनाश का प्रकोप बढ़ा है, किस कारण? भूस्खलन के कारण। ठीक है, वन का विनाश हो गया है, जमीन खसक जाता है तो जंगल कहाँ से बचेगा। अगला क्वेश्चन है, मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया सम्मिलित है। तो मरुस्थलन की प्रक्रिया किसमें सम्मिलित है? देखिए बालू का फैलाव, इससे भी मरुस्थल फैलता है। जल भाव, इससे भी पर मरुस्थल फैलता है। जल का अभाव हो जाता है, ठीक है। और सी नंबर है मृदा में जैविक तत्वों का अभाव, इसमें भी आपका जो है मरुस्थल फैलता है, मतलब कि मरुस्थल की भूमि बन सकती है इन सब घटनाओं से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है, उष्ण मरुस्थल का उदाहरण है, यानी कि गर्म मरुस्थल का इनमें से कौन सा एक उदाहरण है? तो थार मरुस्थल, थार डेजर्ट जो है गर्म, एक प्रकार का गर्म मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन है कि शीत मरुस्थल का उदाहरण कौन सा है? तो देखिए गोभी जो है शीत मरुस्थल का उदाहरण है, गोभी, ठीक है, बंदा गोभी ना <laughs> नहीं, गोभी एक प्रकार का मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रति वर्ग किलोमीटर कितनी संभाव्य ऊर्जा, सौर ऊर्जा उपलब्ध है? तो भारत में प्रति किलोमीटर आपका 20 एम डब्ल्यू ऊर्जा उपलब्ध है। आगे देखते हैं, हमारा क्वेश्चन है 29 नंबर, इसमें पूछा गया है कि सोलर हब में सम्मिलित नहीं है, इनमें से कौन सा स्थान सोलर हब में सम्मिलित नहीं है? तो देखिए जोधपुर, जालसा, जैसलमेर और बीकानेर, ये तीनों सम्मिलित है, जबकि अजमेर जो है सम्मिलित नहीं है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर। आगे देखते हैं, इसमें क्वेश्चन है कि पवन ऊर्जा की सर्वाधिक स्थापित क्षमता किस राज्य में है? तो पवन ऊर्जा की सर्वाधिक स्थापित क्षमता किस राज्य में है? यह है आपका कर्नाटक राज्य में, ठीक है, कर्नाटक इसका राइट आंसर हो जाएगा। पवन ऊर्जा की सर्वाधिक क्षमता कर्नाटक और आपका गुजरात दोनों एरिया आता है, लेकिन यहाँ पे गुजरात नहीं दिया है तो कर्नाटक मारिएगा। देखिए 213 नंबर क्वेश्चन है, ज्वार भाटा पर आधारित ऊर्जा संयंत्र की स्थापना कहाँ की जा रही है? तो ज्वार भाटा पर आधारित जो है आपका ऊर्जा संयंत्र गुजरात में, हम लोग बोलें कि खंबात की खाड़ी, तो खंबात की खाड़ी आपका गुजरात में आता है। गुजरात में यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन, तो कच्छ, कच्छ जो है गुजरात का भाग है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कच्छ। बाकी सूरत देखिए ये आपका मध्य प्रदेश का भाग है, मुंबई तो महाराष्ट्र का है, गोवा तो खुद एक राज्य है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कच्छ। कच्छ का रन आप लोगों ने सुना होगा, एक प्रकार का दलदल एरिया है पूरा का पूरा।
आगे देखते हैं, क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन लगभग पाँच छः बार पूछा गया है। तो टॉन्सले इसका राइट आंसर हो जाएगा टॉन्सले। क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र का घटक इनमें से कौन सा है? तो देखिए उत्पादक इसका एक घटक है, अजैविक घटक और उपभोक्ता, ये तीनों हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। आगे देखते हैं, हमारा क्वेश्चन है कि कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण कौन सा है, मतलब कि जो मनुष्य के द्वारा बनाया गया है। तो देखिए यहाँ पे तालाब, वन, वाटर पार्क और घास। तो सबसे ज़्यादा सटीक आंसर हो जाएगा आपका वाटर पार्क। पार्क वगैरह मनुष्य ही बनाते हैं एंड इसमें मशीन वगैरह का भी प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र में हरे पौधे क्या होते हैं? तो पारिस्थितिकी तंत्र में हरे पौधे जो होते हैं उत्पादक होते हैं, यानी कि ये प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से अपना भोजन बनाते हैं, अपना खाना स्वयं बनाते हैं। लगा बहुत जोर से, बैठ लीजिए आराम से यार, काम कर रहे हैं शटर लगा के। देखिए आप लोगों के लिए कितना मेहनत करते हैं, दुकान खोल के शटर बंद करके काम कर रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं। क्वेश्चन है कि पारिस्थित प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण नहीं है। तो प्राकृतिक पारिस्थितिकी यानी कि इनमें से कौन सा प्राकृतिक नहीं है, यानी कि मानव निर्मित है। तो देखिए जो फलोद्यान है, मतलब कि फलों का उद्यान, ठीक है, फलों का उद्यान जहाँ पे फ्लावर्स वगैरह रखे जाते हैं, फूल सॉरी फल वगैरह रखे जाते हैं, लगाए जाते हैं, तो फलों का उद्यान जो है यह मनुष्य के द्वारा बनाया गया है, प्राकृतिक नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊर्जा का कितना प्रतिशत धरातल पर पहुंचता है? तो दोस्तों धरातल पर केवल 43% ही पहुंच पाता है, बाकी सभी एनर्जी लॉस हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रभावित सॉरी प्रवाहित जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। तो प्रवाहित जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण इनमें से कौन सा है? तो नदी, इसका राइट आंसर हो जाएगा रिवर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे पूछा गया है कि लवणीय जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। लवणीय जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समुद्र, लवणीय जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पारिस्थितिकी पारितंत्र उदाहरण है। तो पारिस्थितिकी पारितंत्र का उदाहरण कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मतलब कि पार प्राकृतिक पारिस्थितिकी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? <clears throat> पर्वत। पर्वत जो है खुद से बना हुआ है, बाकी उद्यान, खेत, बांध, ये तीनों बांध प्राकृतिक भी होता है, मानव निर्मित भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर देखा जाए तो पर्वत, पर्वत मनुष्य नहीं बना सकता है। तो जो आपका क्लियरली आंसर आए ना उसको मारिएगा। जैसे कि यहाँ पे तालाब पे बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है कि बोलेगा कि यार बांध भी तो प्राकृतिक है, लेकिन बांध मानव निर्मित भी होता है और प्राकृतिक भी होता है, लेकिन पर्वत जो है केवल प्राकृतिक होता है, इसको मानव नहीं बना सकता। तो इसी को मारिए ना यार, क्या दिक्कत है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र के वे घटक जो अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं क्या कहलाते हैं? तो वे घटक उत्पादक कहलाते हैं, जैसे कि इसमें हरे पौधे आ जाएंगे, हरे पादप, हरे पौधे जो बोलना है बोल लीजिए, घास, पेड़ पौधे सभी आ जाएंगे। क्वेश्चन है कि समस्त शाकाहारी जीव क्या कहलाते हैं? तो जितने भी शाकाहारी जीव होते हैं उन सभी को प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाता है, जो घास को खाते हैं या फिर पत्ता वगैरह को खाते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन है कि शाकाहारी जंतुओं को भोजन के प्रयुक्त कराने वाले प्राणी क्या कहलाते हैं? तो शाकाहारी जंतुओं को जो भोजन उपलब्ध कराते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है द्वितीयक उपभोक्ता। ठीक है, द्वितीयक उपभोक्ता। आगे देखिए क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन कि द्वितीयक उपभोक्ता के उदाहरण इनमें से कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए लोमड़ी जो है द्वितीयक उपभोक्ता का उदाहरण है, क्योंकि लोमड़ी अक्सर जो है जीवों को खाया करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वभक्षी जीव का उदाहरण कौन सा है? यानी कि सभी खाता है, मीट मांस भी खाएगा और साग सब्जियों भी खाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मानव। इसके बाद अगर आप देख सकते हैं इसमें कुत्ता वगैरह होता तो कुत्ता भी हो जाएगा आपका सर्वाहारी जीव, सर्वभक्षी बोलिए या सर्वाहारी जीव बोलिए। आगे देखिए क्वेश्चन है कि विभिन्न प्रकार के कवक किस श्रेणी में आते हैं? तो विभिन्न प्रकार के जो कवक होते हैं वे आते हैं अपघटक श्रेणी में। किस श्रेणी में? अपघटक, क्योंकि ये चीज़ों को, सड़े गले चीज़ों को फिर से आपका कीटाणुओं के मतलब मिट्टी में मिला देते हैं, सड़े गले पदार्थों को सड़ाने गलाने के काम करके मिट्टी में मिला देते हैं, तो ये अपघटक कहलाते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र के उत्पादक, उपभोक्ता व अपघटक मिलकर क्या कहलाते हैं? तो ये साथ में मिलकर जैव भार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? जैव भार। ठीक है, क्वेश्चन है 248 नंबर, इसमें पूछा गया है कि पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला का विचार किसने प्रस्तुत किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य श्रृंखला मतलब कि प्रथम पोषी स्तर, सेकंड पोषी स्तर, उत्पादक, अपघटक, ठीक है, प्रथम उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, ये सब जो बोलते हैं इसको किसने बताया था? तो इसको बताया था लिंडमैन ने। ठीक है, वैज्ञानिक का नाम क्या है? लिंडमैन। दो सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि खाद्य श्रृंखला का प्रत्येक स्तर क्या कहलाता है? तो खाद्य श्रृंखला का प्रत्येक स्तर पोषी स्तर या पोषण स्तर कहा जाता है। ठीक है, आगे देखिए इंग्लिश में बोला जाता है न्यूट्रिशन लेवल। 250 नंबर क्वेश्चन है कि एक से अधिक खाद्य श्रृंखला के परस्पर संबंध होने को क्या कहते हैं? तो इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? खाद्य जाल। ठीक है, फूड चेन बोल सकते हैं इंग्लिश में, हिंदी में खाद्य जाल। तो ये हो गए हमारे टोटल 50 क्वेश्चन। इक्यावन नंबर क्वेश्चन को भी अगर आप देखना चाहें तो सुन सकते हैं कि पारिस्थितिकी पिरामिड सामान्यतः कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रकार के। और पूछा जाता है कि किस प्रकार का होता है, तो सीधा होता है पारिस्थितिकी पिरामिड।
ठीक है, तो ये था आपका Question Paper. आई होप कि आपको बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में जानने को मिली होंगी। एंड दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड अगर आपका कोई दोस्त पढ़ाई कर रहा हो तो प्लीज़ उन तक भी वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। एंड ऑल द बेस्ट, अच्छे से एग्जाम दें, आपका दिन शुभ हो, आपका एग्जाम शुभ हो। Thank you.